हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग, कैसे हैं मेरे प्यारे व्यूअर्स। होप सब अच्छे होंगे, पॉजिटिव होंगे। ईश्वर आपकी लाइफ में खुशियाँ दे, आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी आए, इसी कामना के साथ हम आज की रीडिंग शुरू करने जा रहे हैं। आ, रीडिंग का टॉपिक है कि एंजल्स आपके लिए, जो लोग बहुत टाइम से संघर्ष में हैं, जो लोग बहुत टाइम से आ, अपनी लाइफ में कुछ पॉजिटिव होने का वेट कर रहे हैं, तो उन्हीं के लिए ये रीडिंग है आज कि आपके लिए कौन सी नए रास्ते खुल रहे हैं, कौन से नए द्वार आपके लिए खुल रहे हैं। जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, मे बी आपसे रेजोनेट करे, मे बी ना करे। रेजोनेट नहीं करती है तो इस वीडियो को जाने दें, नेक्स्ट वीडियो आपके लिए। और अगर रेजोनेट करती है तो गाइडेंस को ज़रूर सुने। तो सबसे पहले देखते हैं कि क्या एंजल आपकी लाइफ में कर रही हैं। सबसे पहले मैं ये राइडर वेट डेक लूँगी, देखेंगे इसमें क्या आपके लिए universe का आदेश है, क्या आपकी लाइफ में। पहला कार्ड खुद से आया है, किंग ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जी। ओके, बाप रे, सेवन ऑफ स्वॉर्ड, दोनों स्वॉर्ड आए हैं सबसे पहले। Here is six of pentacles, pentacles की एनर्जी भी यहाँ पे निकल के आई है। तो सबसे पहले हम इन्हीं तीन कार्ड को ही देखेंगे। पहला मैं यहाँ पे आपसे बोलना चाहूँगी कि आपकी लाइफ में ना किंग ऑफ स्वॉर्ड, बहुत टाइम से आप अपनी लाइफ में ना कुछ चेंज करना चाह रहे हैं। कोई ऐसी शक्ति, अदृश्य शक्ति आपसे आ, फाइट कर रही है। होता है ना कई बार कि आपका जो संघर्ष है ना वो जीत नहीं पा रहा है, आपकी लाइफ में जो पॉजिटिविटी होनी चाहिए वो आ नहीं पा रही है, आपकी लाइफ में एक prosperity नहीं आ पा रही है। उसका रीज़न क्या है? कहीं ना कहीं आ, कई बार हमारे जीवन में ना कुछ बंधन योग हो जाते हैं, है ना, कुछ एनर्जी ब्लॉकेज हो जाती है। यानी कि आपको ये लगता है कि आप सब कुछ कर रहे हैं और आप लगता नहीं है आप शायद सब कुछ कर भी रहे हैं, आपकी लाइफ में अचीवमेंट होने के चांसेस भी हैं, लेकिन कहीं ना कहीं से लोग ना सिर्फ शत्रुता निभा रहे हैं काफ़ी टाइम से। क्योंकि सेवन ऑफ स्वॉर्ड भी यहाँ पे क्या कह रहा है कि आप ना सिर्फ लोगों का टारगेट बने हुए हैं ना, है ना। आप अपने जीवन में कुछ भी करना चाहते हैं, आप किसी के लिए अच्छा भी करना चाहते हैं, तो वहाँ से भी कई बार आपको बुराइयाँ मिल जाती हैं, नेगेटिविटी आपकी लाइफ में आ जाती है। कोई काम काफ़ी दिन से रुका हुआ है जो नहीं बन रहा है और उसका रीज़न आपको कई बार समझ में नहीं आ रहा है, आप चीज़ों को बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं। जैसे यहाँ पे आप देखेंगे पेंटिकल्स की एनर्जी को, फाइव ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी को, कि एक इंसान को आप दे रहे हैं और दूसरा आपके साइड में खड़ा है, यानी कि मांगने वाले बहुत लोग आपकी लाइफ में हैं बट सपोर्ट करने वाले लोग बहुत कम हैं। अब यहाँ पे क्या है कि सिर्फ आप दे, दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं, चीज़ों को बैलेंस किए जा रहे हैं और सपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो इसकी क्या वजह है, इसकी क्या चीज़ें हैं कि किंग ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जी आपको यहाँ पे ये बताने की कोशिश कर रही है कि भाई आपने रास्ता तो चूज़ कर लिया है, लेकिन आपने रास्ते में किन किन लोगों को चूज़ करना है, कौन कौन सी ब्लेसिंग्स आपकी लाइफ में होनी चाहिए, क्या पॉजिटिविटी आपकी लाइफ में होनी चाहिए, क्या खुशियाँ आपकी लाइफ में होनी चाहिए, वो आप बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं, वो चीज़ें नहीं आपकी लाइफ में घट पा रही हैं। तो यहाँ पे अब मैं फिर वापस किंग ऑफ स्वॉर्ड पे आती हूँ। आपके अंदर वो पावर है कि ये जो आपके दुख के बादल हैं, संघर्ष के बादल हैं, अगर आप सही तरह से इनको मैनेज करना शुरू करेंगे, अगर आप इनकी आ, सही तरह से अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करना शुरू करेंगे, तो ये बादल आपकी लाइफ से छट जाएंगे, आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी आनी शुरू हो जाएगी। क्योंकि क्योंकि बहुत टाइम से तो आप देख ही रहे हैं कि आपकी लाइफ में जो जीवन में चल रहा है वो कहीं ना कहीं एक दिशा दशा तय हो रही है, बट राइट ट्रैक नहीं मिल रहा है। तो ये अब एक यहाँ पे आपने कहीं ना कहीं universe ने कह दिया है कि भाई आप अपने जितने भी हर्डल्स हैं, जो जितनी भी स्वॉर्ड हैं आपकी लाइफ में, जितने भी जख्म हैं, वो आप कलेक्ट कर लीजिए। यानी कि बहुत थोड़ा सा कठिन रास्ता रह गया है जहाँ से आपको अचीवमेंट मिलेगी। बहुत थोड़ी सी पॉजिटिविटी की ज़रूरत है और थोड़े से पेंटिकल्स को बैलेंस करने की ज़रूरत है। यहाँ पे आपको खुशियाँ मिलनी नज़र आनी शुरू हो जाएंगी, आपकी दुख के बादल छटने शुरू हो जाएंगे। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि आपके लिए ये दुख के बादल तो छटने शुरू हो गए, अब कौन सी ट्रांसफॉर्मेशन आपकी लाइफ में आनी शुरू होगी, कौन सी खुशियाँ आपकी लाइफ में आनी शुरू होंगी, क्या चीज़ है जो आपकी लाइफ को पॉजिटिव बनाएगी। सबसे पहला कार्ड है अलोननेस का। ओके, ये कार्ड क्यों आया, क्या आपकी लाइफ में क्या चल रहा है भाई? सबसे पहला कार्ड कॉन्शियसनेस। ओके, कहीं ना कहीं दोनों ही कार्ड इमोशंस के हैं, but consciousness is still better than aloneness. ये हो गया बर्डन का कार्ड हो गया, एंड here is success. ठीक है, इन कार्ड्स की एनर्जी पे आप फोकस कीजिएगा, ये एनर्जी यहाँ पे बनी हुई है। तो सबसे पहला कार्ड, अगर मैं अलोननेस के कार्ड की बात करूं तो अलोननेस का कार्ड आपको कह रहा है कि आ, बहुत टाइम से बहुत दुख देखे हैं, बहुत तकलीफ़ देखी है, ठीक है, लेकिन अलोननेस के साथ कॉन्शियसनेस आना, इस दुख तकलीफ़ से आप बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं प्रैक्टिकल हो गए हैं, या आपने वो चीज़ें सीख ली हैं जो आपको एक नया पाथ, एक नया रास्ता दिखाने की कोशिश कर रही हैं। आपको कॉन्शियस होना है उन प्रॉब्लम्स के प्रति, उन लोगों के बिहेवियर के प्रति, उन चीज़ों के प्रति जो आपको हमेशा आगे बढ़ने से रोकते हैं, क्योंकि सबसे पहली एनर्जी आई है स्वॉर्ड की, जो आपको आगे बढ़ने से, कॉन्शियस हमें किन चीज़ों से होना चाहिए, जो जीवन में नकारात्मकता फैलाएं, ठीक है। और अब जब हमें ये पता चल जाता है ना कि हमारे जीवन में नकारात्मकता कौन फैला रहा है, नेगेटिविटी कौन फैला रहा है, हमें किन से बचना है, हमें किन लोगों से आ, आ, अपने आप को प्रोटेक्ट करना है, तो जो हमारी लाइफ का बर्डन है, क्योंकि सिक्स नंबर की energy, emotional card energy, burden. आप मान लिया, अगर मैं ये कहूँ कि आप किसी जॉब के बारे में सोच रहे हैं या आपको कुछ परचेज़ करना है और वो आपकी लिमिट के बाहर है, उसके दो तरीके होते हैं जीवन में। जैसे सबसे पहला चीज़ तो ये है कि मैं प्रेशर लेके बैठी रहूँ और यही सोचती रहूँ, हे ईश्वर मुझे वो मिला नहीं, मिला नहीं, मिला नहीं, मेरी डेस्टिनी में नहीं है। दूसरा क्या है, मैं उसके लिए प्रयास करूँ। तो यहाँ पे कॉन्शियसनेस का कार्ड आपको ये कह रहा है कि अगर आपके जीवन में ऐसी घटनाएँ घट रही हैं, अगर आपके जीवन में कुछ सप्रेशन की एनर्जी है, तो यहाँ पे आपको उस चीज़ का बर्डन नहीं लेना है, बल्कि ओपन माइंड से अलर्ट होके चीज़ों को सोच के समझ के आपको आ, रास्ता बनाना है। और जब आप ये रास्ता बनाएंगे, क्योंकि देखिए एयर की भी सिक्स नंबर की एनर्जी है और फायर की भी सिक्स नंबर की एनर्जी है, जब आप अपनी लाइफ में रास्ता बना लेंगे तो ये एनर्जी आपको कामयाबी देगी ही देगी। हम कई बार स्ट्रेस में होते हैं, बर्डन में होते हैं, प्रेशर में होते हैं, तो हम हमेशा गलत रास्ता चूज़ कर जाते हैं। तो वो गलत रास्ता चूज़ करने से हमें कौन सी एनर्जी बताएगी यहाँ पे? कॉन्शियसनेस की। आप जो भी काम कर रहे हैं, आपको कामयाबी मिलेगी नहीं मिलेगी उसको छोड़ दीजिए, आप अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए। आप बस ये सोचिए, जनरली हम फेल कहाँ होते हैं, जब हमें ये नहीं पता चल पाता कि हमें कामयाबी मिलेगी या नहीं मिलेगी, या हम आ, एग्ज़ाम देने से पहले ही रिज़ल्ट की चिंता करने लग जाते हैं। तो यहाँ पे आपको मैसेज ये है कि भाई जो भी आपकी लाइफ का एग्ज़ाम चल रहा है, उस एग्ज़ाम से पहले आप रिज़ल्ट की टेंशन ना लें, क्योंकि जैसे ही आप रिज़ल्ट की टेंशन लेना शुरू करेंगे आपकी लाइफ का बर्डन बढ़ जाएगा, है ना। आपके विचारों में जो परिवर्तन होना है, आपके विचारों में जो आ, आपकी जो प्रोडक्टिविटी होती है ना, आपका जो प्रयास होता है, क्योंकि हमेशा पॉजिटिव थॉट नहीं आते, मेरा ये काम होगा नहीं होगा, अरे नहीं हुआ तो, अगर गलत हो गया तो, नेगेटिव थॉट सबसे पहले अटैक करते हैं। कोई कितना भी आ, अपने मन में ये सोच ले कि नहीं मैं नेगेटिव नहीं सोचता, लेकिन वो जो एक परसेंट होता है ना, वो नाइन्टी नाइन परसेंट से ज़्यादा हैवी होता है। तो आपको, आप जिस भी काम के बारे में सोच रहे हैं उसका बर्डन नहीं लेना है, कॉन्शियस होकर आगे बढ़ना है। अकेले आगे बढ़ रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर दुख में आगे बढ़ रहे हैं तो रुक जाइए, पहले अपने मन को समझाइए, अपनी ऑरा को क्लीन कीजिए, अपने मन को स्ट्रॉन्ग कीजिए, और जो सारा प्रेशर है, दर्द है, तकलीफ़ है, बर्डन है, उसको अपने कंधे से उतार दीजिए। success का कार्ड है, ठीक है, आप कामयाब हो जाएंगे, हंड्रेड परसेंट कामयाब हो जाएंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि आपके लिए Angel क्या मैसेज दे रही है, universe क्या मैसेज दे रही है, आपकी किस्मत के दरवाजे कैसे खुलेंगे और क्या आपकी life में पॉजिटिविटी होगी।
शेयरिंग की एनर्जी आई है, देखिए सबसे पहले साइलेंस, ट्रस्ट, वाओ, सोर्स, आप देख रहे हैं सोर्स और शेयरिंग की एनर्जी। मैं बाकी कार्ड्स को छोड़ भी दूं, अगर मैं सिर्फ सोर्स और शेयरिंग की एनर्जी पे बात करूं तो सोर्स और शेयरिंग की जो एनर्जी है ना, बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी है। सबसे पहले आप जिस भी जीवन की यात्रा पे निकले हैं, है ना, आप जहां भी जाना चाह रहे हैं, success शेयरिंग, आपको कामयाबी मिलना निश्चित है। जीवन में ना कुछ चीज़ें डिसाइडेड होती हैं, आपको सिर्फ सही रास्ता चुनने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे आपके लिए सबसे पहली चीज़ निकल के आ रही है कि आप जिस भी रास्ते पर चल रहे हैं, बर्डन नहीं लेना है, है ना, बिल्कुल भी ये नहीं सोचना है कि मुझे उस चीज़ में कामयाबी मिलेगी या नहीं मिलेगी। आपको अपना हंड्रेड परसेंट देते हुए आगे बढ़ना है। success की गारंटी यहाँ पे है। और success के बाद अब आ, शेयरिंग की बात आ रही है। आपके लिए कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ जीवन में हो आएंगी जो आपके लिए नए रास्ते खोलेंगी। जितनी बार आपको ऐसी एनर्जी दिखाई देती है, है ना, फिजिकली नहीं हो सकती, मेंटली हो सकती है। कुछ लोग आपकी लाइफ में हो सकते हैं, कुछ आपकी लाइफ में लोग इतने पॉजिटिव हो सकते हैं कि जिनके साथ मिलने से ही आपकी एनर्जी पॉजिटिव होती है। होते हैं ना ऐसे लोग, कुछ लोग बहुत नेगेटिव होते हैं। तो यहाँ पे हो सकता है ऐसे लोग आपसे कांटेक्ट करें, है ना, जो आपके जीवन में नया रास्ता खोलें, नई लाइफ आपकी, आ, कुछ पॉजिटिविटी आपकी लाइफ में आ जाए, कुछ खुशियाँ आपकी लाइफ में आ जाए, कुछ हैप्पीनेस आपकी लाइफ में आ जाए। आप जॉब ढूंढ रहे हैं, जॉब आपकी लाइफ में आ, आपको मिल जाए, लेकिन ये होगा किसके माध्यम से? कोई पर्सन आपको मिलेगा। अब मिलेगा या वो ऑलरेडी आपकी लाइफ में है, आप उस पर ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो इसके लिए आपको क्या करना है, साइलेंस का कार्ड है, अपने अपॉर्चुनिटी के डोर को ओपन करना है, है ना, विश्वास रखना है। सोर्स की एनर्जी क्या है, आपके लिए कुछ नए दरवाजे खुलेंगे। नए दरवाजे कैसे खुलेंगे? जब आप शांति से बैठ के सोचेंगे। ट्रांसफॉर्मेशन, ग्रोथ, अनकंफर्टेबलनेस, है ना, आ, चैलेंजेस लाइफ में जब ये चीज़ें आनी शुरू हो जाए ना, बहुत ज़्यादा चैलेंज अगर लाइफ में आ रहे हैं, तो मान लेना चाहिए कि प्रकृति हमें सही रास्ते पर चला रही है और हमारा जो रास्ता है ना, अगर आपकी लाइफ में चैलेंजेस नहीं है, अगर आपकी लाइफ में सब कुछ स्मूथ एंड नॉर्मल चल रहा है ना, तो ये मान लीजिए कि ये रास्ता कामयाबी का नहीं है। जहाँ कामयाबी का रास्ता होता है, जहाँ वहाँ पे आपको ट्रस्ट भी रखना पड़ता है, ऊँची उड़ान भी भरनी पड़ती है, अपने आप को शांत भी रखना पड़ता है और लोगों को बैलेंस भी करना पड़ता है। ग्रोथ आपको तभी मिलती है जब ये सारी चीज़ें आपके साथ हों। अब लोग सोचें कि मैं सीधा सीधा चला जाऊँ और मेरी ग्रोथ ही होती चली जाए, ऐसा कभी भी नहीं होता है। तो अगर आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन चल रहे हैं, कोई भी चीज़ बार बार मिल के छूट रही है ना, तो ये मान लीजिए वो आपके लिए अच्छी नहीं है। और किसी चीज़ के लिए आपको बहुत संघर्ष करना पड़ रहा है और संघर्ष के बाद पता है क्या चीज़ें हो रही है कि आपको पॉजिटिव फीलिंग आ रही है। एक एक संघर्ष होता है कि आप करते जाते हैं और एक नेगेटिव फीलिंग आती है, है ना। एक संघर्ष होता है कि आप स्ट्रगल कर रहे हैं और उस स्ट्रगल को करने के बाद भी आप में एक आ, पावर आ रही है, आपके थॉट्स पॉजिटिव हो रहे हैं, आपको खुशी मिल रही है। अब वो चीज़ मिल रही है नहीं मिल रही है, लेकिन उसके लिए एफर्ट्स करते हुए आपको खुशी मिलती है। हर दूसरे दिन आपको लगता है कि आप सही दिशा पे हैं, आज का दिन आपका ख़राब नहीं गया। अगर आपके जीवन में भी ये चीज़ें हो रही हैं तो हंड्रेड परसेंट ये मान लीजिए आप बिल्कुल सही रास्ते पे हैं। आ, दूसरी चीज़ अगर मैं ट्रस्ट के बात की बात करूँ, हर एक फील्ड में ना, यहाँ पे Angel का जब हम मैसेज की बात करते हैं तो ऐसा नहीं है कोई हमारे कान में आके बोल जाएगा, है ना, या कोई हमारे ड्रीम में आके बोल जाएगा। कई बार ऐसा भी होता है कि ड्रीम में भी आके लोग बोल जाते हैं, लेकिन उस ड्रीम को हम अपने एंसेस्टर्स से जोड़ लेते हैं। लेकिन हमारी जो इंट्यूशन है वो सही मायने में हमारे लिए Angel का काम करती है। तो ट्रस्ट और साइलेंस के कार्ड आपको यहाँ पे ये भी बता रहे हैं कि कई बार आपको इतनी स्ट्रॉन्ग इंट्यूशन आएगी, लेकिन आपको करना क्या है, उस उस इंट्यूशन को फॉलो करना है। दिन रात हमारे पता नहीं लाखों करोड़ों विचार हमारे मन में आते हैं और उसमें से कुछ हमें क्लिक होते हैं। कुछ क्लिक क्यों होते हैं? ज़्यादातर हमें क्या नेगेटिव विचार अट्रैक्ट करते हैं, क्योंकि हम हमेशा नेगेटिव विचार को फॉलो कर रहे होते हैं। या हमें क्या चीज़ अट्रैक्ट करती है, मान लिया आज आपको कोई गाड़ी खरीदनी है, इस एग्जाम्पल को आप ऐसे समझिएगा, ठीक है, और आपको कोई गाड़ी का मॉडल पसंद है, कोई गाड़ी का नंबर पसंद है, आप ये देखेंगे कि वो गाड़ी आपको अचानक से बहुत ज़्यादा दिखनी शुरू हो जाएगी। ऐसा होता नहीं है, या स्पेसिफिक कोई कलर है वो आपको कलर अट्रैक्ट करता है, वो गाड़ी आपको अट्रैक्ट करती है। तो वो अट्रैक्शन क्या है? वो आपकी इंट्यूशन पावर है, वो आपके थॉट्स प्रोसेस का एक ज़रिया है कि आपको ये चीज़ अचीव करनी है तो वो आपको ज़्यादा अट्रैक्ट करेगी और आपकी इंट्यूशन वहाँ ज़्यादा वर्क करेगी, आपकी लाइफ में वहाँ पॉजिटिविटी आएगी, आपकी लाइफ में वहाँ हैप्पीनेस आएगी। तो इसीलिए वो चीज़ आपको अट्रैक्ट करती है, या आप दिन रात उसके बारे में सोच रहे हैं इसलिए अट्रैक्ट करती है। तो यहाँ पे आपको अगर कोई इंट्यूशन आ रही है और बार बार आ रही है, ऐसा ना हो जाए, ऐसा ना हो जाए, ऐसा ना हो जाए, नेगेटिव आ रही है तो भी, पॉजिटिव आ रही है तो भी, इस टाइम पे उस इंट्यूशन को आपको फॉलो करना है, उस इंट्यूशन को आपको समझना है, अवॉइड नहीं करना है, ठीक है।
और सोर्स की एनर्जी तो बिल्कुल आपके साथ है, तो यहाँ पे नेगेटिव होने के चांसेस बहुत कम हैं। पॉजिटिविटी ज़्यादा दिखती है, नेगेटिविटी बहुत कम दिखती है। यहाँ पे लगता नहीं है कि नेगेटिविटी आपकी लाइफ में आएगी। अब यहाँ पे आउटसाइडर का कार्ड है। देखिए बहुत लोगों का यहाँ पे एनर्जी मैच करेगी, बहुत सारे लोगों की। जब हम, हमारे साथ क्या एक प्रॉब्लम हो जाती है, जब हम लगातार फेल होते हैं ना, जब हमें लगातार ये लगता है कि मेरी लाइफ में खुशियाँ है ही नहीं, तो हम अपने दरवाजे खुद बंद कर लेते हैं, अपनी अपॉर्चुनिटी के दरवाजे। हमें दिख रहा होता है, लेकिन हमारे अंदर का जो डर है, है ना, जो बिलीफ सिस्टम है, वो काम करना बंद कर देता है। वो क्या है, हमारे पास्ट के जितने भी, चाहे हमें किसी ने धोखा दिया, मतलब चाहे हमें किसी ने आगे बढ़ने से रोका, चाहे मैं बार-बार फेल होती गई, तो वो जो कलेक्शन है, मैंने कहा ना नेगेटिव थॉट्स की कलेक्शन सबसे ज़्यादा होती है, वो जो कलेक्शन है वो कहीं ना कहीं आगे बढ़ने से रोकती है। और आपके सामने बहुत सारे अच्छे रास्ते खुले हुए हैं, लेकिन हमने अपने बिलीफ सिस्टम को बांध लिया है। यहाँ पे ये नहीं है कि किसी ने आपको बेड़ियों से बांध के घर में बंद कर दिया, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पे क्या है, अपने बिलीफ सिस्टम को हमने बांध लिया है, हमें अब किसी चीज़ पे फेथ नहीं रहा है, हर चीज़ से डर लगने लग गया है। तो यहाँ पे आपको अपने बिलीफ सिस्टम को आ, खोलना है, अपने बिलीफ सिस्टम को ओपन अप करना है, अपने माइंड को ओपन अप करना है और इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करना है, आगे बढ़ के देखना है, क्योंकि आपके लिए नए रास्ते तभी खुलेंगे, डिवाइन आपको नए रास्ते पर तभी चलाएगी जब आप उस रास्ते पर चलना चाहेंगे। देखिए इंसान को ना दिमाग दिया है, माइंड दिया है, पावर दी है, तो ये जो माइंड और पावर की बात हम करते हैं ना, ये इसीलिए करते हैं कि कोई इंट्यूशन आपके साथ आई, कोई अपॉर्चुनिटी आप, तो आप उसको आगे बढ़ के देखें। नेगेटिव चीज़ें लाइफ में होती रहेंगी, ऐसा नहीं है कि अगर आपकी लाइफ में मिरेकल हो रहे हैं, अगर आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी आ रही है तो नेगेटिव चीज़ें नहीं होंगी, बिल्कुल भी नहीं है। नेगेटिव चीज़ें होंगी, लेकिन उनको बैलेंस करना हमारी ज़िम्मेदारी है। हमारे पास दो ही रास्ते होते हैं, या तो उनको उनको बैलेंस करके अपनी लाइफ में चलते रहें और या फिर हम रास्ता खोल के, दरवाज़ा खोल के आगे बढ़ें। तो यहाँ पे आउटसाइडर का कार्ड हंड्रेड परसेंट आपको ये गाइड कर रहा है कि ये टाइम आएगा, आपको रास्ते खोलने हैं, आपको आगे बढ़ना है, आपको अपनी लाइफ में पॉजिटिविटी लेकर के आनी है। ठीक है। गिल्ट, गाइडेंस, और कॉम्प्रोमाइज़। सबसे पहले बात करूँगी मैं गिल्ट के कार्ड की। यहाँ पे कुछ लोगों की ऐसी एनर्जी हो रखी है कि पास्ट की फेलियर उनको डराती है, डराती नहीं है, हो सकता है आपके लॉसेस बहुत ज़्यादा रहे हों, ठीक है, हो सकता है आपका रिलेशनशिप बहुत बेकार रहा हो। अगर आप रिलेशनशिप के लिए ये देख रहे हैं तो हो सकता है आपका रिलेशनशिप बहुत बेकार रहा हो। तो यहाँ पे उन लोगों के लिए ये प्रॉपर गाइडेंस आई है, क्योंकि गिल्ट के बाद गाइडेंस का कार्ड और गाइडेंस के बाद कॉम्प्रोमाइज़ का कार्ड, यहाँ पे ये आपको एनर्जी दे रहा है कि भाई आप जो अपने अंदर मन में चीज़ों को दबा के बैठे हैं ना, हर इंसान को, मैं अगर अपनी बात करूँ तो ऐसा नहीं है कि जीवन में आ, सब कुछ बहुत इजीली मिल गया है या मुझे जीवन में कोई सेक्रीफाइस नहीं करना पड़ा या कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना पड़ता है। प्रत्येक व्यक्ति को कुछ ना कुछ पाने के लिए कॉम्प्रोमाइज़ करना ही पड़ता है। अब बहुत सारे लोगों के यहाँ पे कमेंट आएंगे कि दी हमने तो पूरे जीवन कॉम्प्रोमाइज़ ही किया है, तो इसीलिए तो गाइडेंस का कार्ड है। आपने कॉम्प्रोमाइज़ कहीं ना कहीं इसलिए किया है कि आपने अपने मन के भावों को, है ना, आपके जो भाव चलते हैं, आपके अंदर जो थॉट्स चलते हैं, आपके अंदर जो एक दुख और तकलीफ़ भरी हुई है, उसको निकाला नहीं है, है ना। ये गिल्ट आपको, गिल्ट मतलब दुख, तकलीफ़, एक जैसे कोई क्राइम कर लिया और जबकि आपने किया भी नहीं है, आपको क्या लगता है कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ, मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ, और हम एक कलेक्शन कर लेते हैं मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ कि दिन में अगर दस चीज़ें होती हैं तो दस में से बीस चीज़ें हम कलेक्ट कर लेते हैं। बीस क्यों कर लेते हैं? क्योंकि दस कल की भी तो है ना। तो ये हम एक जैसे बैंक बैलेंस में, बैंक में आप पैसा जमा करते हैं ना, तो उसका इंटरेस्ट पे ज़्यादा फोकस होता है। तो सेम चीज़ हमारे विचारों का कलेक्शन होता है, इंटरेस्ट पे ज़्यादा फोकस होता है, है ना। आज नया क्या हुआ, मैं रिजॉल्व करने या हील करने में बिलीव नहीं रखती, मैं उनकी कलेक्शन करने में बिलीव रखती हूँ। उसमें पॉजिटिव चीज़ें कितनी आई पूरे दिन में वो मैं छोड़ देती हूँ, नेगेटिव कितनी आई वो मैं जमा कर लेती हूँ और वो मेरे गिल्ट का कारण बनता है। एट नंबर की एनर्जी वही मेरे इमोशंस को मुझे कमज़ोर करने के लिए, मुझे तोड़ने के लिए वही मेरा कारण बनता है, मुझे अपने आप को फिनिश करने के लिए। और मैं सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है यहाँ पे कि कोई किसी को फिनिश नहीं कर रहा है, खुद मेरे विचार मुझे फिनिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे कुछ लोगों की ये एनर्जी है कि उन्होंने इतना दुख, इतनी तकलीफ़ देखी है और वो अपने आप को ही ख़त्म किए जा रहे हैं। पास्ट के अनुभव से आज जो भी इस रीडिंग को देख रहा है वो ज़रूर ये सोचे कि क्या पूरे दिन में कुछ अच्छी घटना नहीं घटी। अगर मैं कहती हूँ सौ बुरा हुआ है और पॉइंट वन परसेंट भी आपके साथ अच्छा हुआ है, तो आज से उस पॉइंट वन परसेंट को उठाना शुरू कर दीजिए, सौ को छोड़ना शुरू कर दीजिए, ये सिचुएशन अपने आप हील होनी शुरू हो जाएगी। गाइडेंस की एनर्जी, गाइडेंस, गाइड आपको वही किया जाता है जो वो पूरे दिन में एक खुशी मिलती है ना, वो आपके लिए गाइडेंस का ही काम करती है। वो आपको कॉम्प्रोमाइज़, अब आप इसको पलट के देखिए कि मुझे पूरे दिन एक खुशी मिली तो मुझे नाइन्टी नाइन के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना है। जब आप वो डेली एक एक खुशी को कलेक्ट करना शुरू करेंगे तो थर्टी डेज़ में थर्टी खुशियाँ हो गई, एक दिन आपका खुशियों का बैंक अकाउंट बढ़ता चला जाएगा।
और नेगेटिविटी का, क्योंकि आप नेगेटिविटी को तो हील कर रहे हैं डेली। अभी उल्टा हो रहा है, हम नेगेटिविटी को कलेक्ट कर रहे हैं, पॉजिटिविटी को हील कर रहे हैं। तो आपको नेगेटिविटी को हील करना है, पॉजिटिविटी की कलेक्शन करनी है। तो यहाँ पे जब आप ये करना शुरू करेंगे ना, तो जीवन में prosperity अपने आप बढ़ी शुरू हो जाएगी। अपने आप को लीड करना शुरू कीजिए, अपनी अपॉर्चुनिटी को लीड करना शुरू कीजिए, अपनी डेस्टिनी को बदलना शुरू कीजिए। ठीक है, भाग्य ने लिख दिया, लेकिन भाग्य ने एक खुशी भी दी। उस खुशी को जब आप कलेक्ट करेंगे ना, तो आपने अपना भाग्य खुद लिखना शुरू कर दिया। यहाँ पे Angel का गाइडेंस यही है कि अपने भाग्य को लिखना शुरू कीजिए, अपने जीवन में खुशियों को लिखना शुरू कीजिए, अपनी लाइफ में पॉजिटिविटी लानी शुरू कीजिए, आपके रास्ते हंड्रेड परसेंट खुलेंगे। यहाँ पे अब मैं कार्ड लूँगी, मेरे कृष्ण क्या कहना चाहते हैं, मैं कृष्णा का मैसेज यहाँ पे लूँगी, मैं उनका मैसेज यहाँ पे देखूँगी, क्या वो कहना चाहते हैं, क्या अपॉर्चुनिटी लाना चाहते हैं। जी। आ, स्टार की एनर्जी है, माँ तारा की एनर्जी है। जय श्री कृष्णा, माँ तारा की जय, जय माँ ग्रीन तारा की जय, जय माँ तारा। डेविल की एनर्जी है, ओके। हम्म, और टावर मूवमेंट की एनर्जी है। देखिए, जब नए रास्ते खुलते हैं ना, तो अभी जो ये टावर मूवमेंट और डेविल का कार्ड आया है, इन दोनों को ख़त्म करने के लिए माँ तारा पहले ही आ गई हैं, है ना। माँ तारा की एनर्जी सबसे पहले आने का मतलब यही है कि आपके जीवन में जो भी टावर मूवमेंट चल रहा है, आपके जीवन में जो भी निगेटिविटी चल रही है, आपके जीवन में जितने भी बुरे लोग हैं, उन सब की शक्तियों को माँ तारा को सौंप दीजिए। आपके जीवन का क्या उद्देश्य है, आप सिर्फ उस पर फोकस कीजिए। ट्रांसफॉर्मेशन अपने आप लाइफ से निकल जाएगी, नेगेटिविटी अपने आप, जो भी आप चाहते हो सिर्फ उसमें से। एक आप गार्डन में जाते हो या आप किसी फूल वाले के पास जाते हो, आप उससे क्या कहते हो, फूल दे दो, यही कहते हो ना। ये तो नहीं कहते भैया कांटे दे दो। तो अगर फूल के साथ कांटे अंडरस्टूड हैं, आपको भी पता है, कभी आपके हाथ में भी लग सकता है, गार्डन में तोड़ने जाते होगे, फूल तोड़ रहे हो, कांटा लग सकता है। तो ये डेविल और ये टावर मोमेंट वही एनर्जी है। पॉजिटिविटी है तो नेगेटिविटी अपने आप है, उजाला है तो अंडरस्टूड है, अंधेरा है ही है। उजाला फिर भी शायद हमें करना पड़े, रोशनी हमें जलानी पड़े, दीपक हमें जलाना पड़े, लाइट हमें जलानी पड़े, लेकिन अंधेरे की प्रेजेंस ऑलरेडी है, अंधेरे को हम डिनाई मोड में नहीं जा सकते। तो सेम चीज़ है, टावर मूवमेंट है, कांटे हैं, डेविल की एनर्जी है, आपको तो माँ तारा से आशीर्वाद लेना है, आपको पॉजिटिविटी लानी है, नेगेटिविटी तो ऑलरेडी है ही। तो ये जो डिवाइन आपके लिए रास्ते खोल रही है, आपके उद्देश्य को समझा रही है, आपको ये, ये बता रही है कि आप उस चीज़ पर फोकस कीजिए जो आप पाना चाहते हैं, ना कि उस चीज़ पर जो आपको तकलीफ दे रहा है, जो आपकी लाइफ में टावर मूवमेंट दे रहा है। और ये टावर मूवमेंट आपकी लाइफ से निकल जाएगा जैसे ही माँ तारा की एनर्जी आपकी लाइफ में आएंगी, पॉजिटिविटी आपकी लाइफ में आएगी, खुशियाँ आपकी लाइफ में आएंगी। तो एंजल्स का क्लियर मैसेज है, आप अपनी लाइफ के थोड़े से ना देखने का नज़रिया बदलिए। आप अपनी लाइफ को जो आप अपनी लाइफ में सेक्रीफाइस किए जा रहे हैं या आपकी लाइफ में जो सेक्रीफाइस चल रहे हैं, जो नेगेटिविटी चल रही है, आप उस लाइफ को पॉजिटिव बनाने की कोशिश कीजिए, उसमें खुशियाँ लाने की कोशिश कीजिए, उसमें सुधार लाने की कोशिश कीजिए। माँ तारा आपके साथ हैं, शेयरिंग की एनर्जी आपके साथ है। अब मैं सारे पॉजिटिव कार्ड आपको दिखा देती हूँ। आउटसाइडर का कार्ड भी यहाँ पे पॉजिटिव है क्योंकि आपको रास्ते खोलने हैं। ये आपके लिए हंड्रेड परसेंट काम करेंगे। आपको डेविल को देखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है क्योंकि डेविल और टावर मूवमेंट अपने आप निकल जाएगा। अब हम यहाँ पे शेयरिंग की एनर्जी देखेंगे जो ईश्वर आपको देने वाला है। आउटसाइडर की एनर्जी, आपको ये गाइडेंस है कि आप अपना रास्ता चूज़ कीजिए, आगे बढ़िए। अपने विचारों को, जो आपने अपनी एनर्जी को बांध लिया है उस एनर्जी को बिल्कुल मत बांधिए। पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़िए, खुशियों के साथ आगे बढ़िए। जीवन में संघर्ष सबके हैं, याद रखिए, सिर्फ हमारा देखने का तरीका है। कोई एक इंसान आपको ऐसा नहीं मिलेगा जो ये नहीं कहेगा आपसे कि मेरे अग, अगर रियलिटी में है, सब कहेंगे हाँ खुश हूँ, सब कहेंगे हाँ हैप्पी हूँ, लेकिन फिर भी उनकी लाइफ में ऐसी नेगेटिविटी होगी, हंड्रेड परसेंट होगी, जो उनको कहीं ना कहीं परेशान कर रही है, उनको हार्म कर रही है। तो आप अगर अपनी लाइफ में खुशियाँ चाहते हैं तो इन सारी एनर्जीज़ को, शेयरिंग की एनर्जी, सोर्स की एनर्जी, आउटसाइडर की एनर्जी अप्लाई करना शुरू कीजिए, ठीक है। अगर जिस दिन आपने ये अप्लाई करना शुरू कर दिया ना, उसी दिन से आपकी प्रोग्रेस शुरू हो जाएगी, उसी दिन से आपके लिए नए दरवाजे खुलने शुरू हो जाएंगे, उसी दिन से आपकी लाइफ में अपॉर्चुनिटीज़ का ढेर लग जाएगा। फिर आपको सिर्फ उसमें से सही रास्ता चूज़ करना है, सही रास्ता कलेक्ट करना है, ठीक है। ये जो एनर्जीज आपकी रीडिंग में आती हैं, ये आपको सिर्फ रास्ता दिखाती हैं, चलना आपका काम है। general reading है, आपको बहुत सारे रास्ते मिलेंगे, उसको चूज करना आपका काम है, ठीक है। तो माँ एंजल्स आपकी किस्मत के दरवाजे खोलें, आप इस गाइडेंस पे फोकस करके अपनी लाइफ में आगे बढ़ें। ऐसी ही ब्लेसिंग्स के साथ मैं अपनी अगली वीडियो लेके आऊँगी। खुश रहिए तब तक के लिए। चैनल और वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर लाइक कमेंट करें। God bless you.